तो हेलो दोस्तों आपका बहुत-पहुत स्वागत है आपके अपने चैनल धमालन्कित में अब हम आपको बताने वाले इस वीडियो में साइकल का दुम कैसे तैयार कर्या जाता है पूरी जानकादी वीडियो में अंतंक बने रहे हैं ये कितने तील्यों आपो資 तरीके से डलते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं एक जैसे कि आप देख सकते हैं आप हमुआ जैसे है कि आप को हपינו हैं नीचे के जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं और जो इसकी कैप है वो नीचे जाएगी और आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको ये स्पोग बनाने है एक नीचे की सहड से और एक उपर की सहड से इस बात का आपको वेसे दियान रखना है विदि आपको कोई स्पोग गलत हो गया तो आपका जाल सही तरीके से नहीं गिर पाएगा उसकी लहक भी नहीं लिख्ड़ पाएगी तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं आपको तो आपको इसी तरीके से सारे स्पोग डालने होगे चलिए दोस्त हम जल्दी से स्पोग बना लेते हैं चलो जसे बीड्लाय कि दो कि अ, लेते हैं काड़-उन press दोस्तों जोसे कि आप दोस्ते हैं आप दोस्ते हैं और हम दूसरी सेड में भी इसी तरीके से आपको सेम स्पोग गेरने होगे एक नीचे की सेड से और एक आपको उपर की सेड से जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा एक स्पोग नीचे की सेड से सेम वह परसेस है जो हमने पहले किया था और एक नीचे की सेड से आपको गेरना हुआ जैसे कि हमने एक नीचे की सेड से गेरा और एक उपर की सेड से गेरा कैप हमारी उपर आ गई और एक की कैप हमार नीचे आ रहे हैं जैसे कि आप देख सकते हैं तो दोस्तों जल्दी से ये भी हम गेर लेते हैं इस पूर्ट कि दूर्ना मारोई जर्क देख से ये लेखर कि आप सकते हैं प्रम प्रशाए प्रशाए है कि अधिक प्रशाए है तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा रिम है यह पिछला रिम है और इसमें चालीस छेद होते हैं और जो हमने जो हथा हमारा वेभी पिछला ही हथा उसमें भी चालीस इसपोक जलते हैं 씨 four चेद होते है तो दोस्तों जैसे यह यह रिम आते हैं हमारे बंडल में तो यह मुड़ जाते हैं तो इनने हमें पठकी नहीं आएगी आप देख सकते हैं फरस पे इस तरीके से हमने रखा है इसी तरीके से आपको रखना है फरस पे और अपना रिम सीधा कर लेना है इस बात का विसे दियान रखें जो आपके फरस पर आप अपना रिम रख रहे हैं तो उसका नीचे का सीरा बिल्कुल प्लैन होना चाहिए नीचे उठावा नहीं होना चाहिए यदि आपका सीरा उठा हुआ है तो आप उसे हलका सा पटकी मार के सीधा कर लीजिए तो दोस्तों दोस्तों यह जो जाल गिरता है वो आट तारी ते गिरता है और तारी पगड़ने पड़ेगी राने कि आर्ट इस पोग तुम्ह हो और युख और आर्ट हो है और एक तो एंग्ले दhoneया पोकहना करना है जिसे तमे ये कि यह जो बागति दिलिया है यह जो उपर की है जो तमने निचल ला-इस पोगडे वह तम्हें इस कर ले नहीं है अर्ट यह लिदे यह तालीज करने पहला है यह होजिए Dieu अधरps गया जी यह जो रिम्मे बनता है अब इसमें जाल में इस पोग जो सेध होते हैं रिम्मे निच्चे और उपर होते हैं तो जो जाल हता है वो उपर ले मावगाराने के जैसे की इन में यह जो निचले जाल है इने यह जो उपर की ताडिया है यह जो उपर ताड़ी बनेगी तो यह में उपर बनाना है अब ना समझ माया हो तो हम दुबारे समझाते हैं हटके से बाइसान नहीं आता है समझ में अब फिर हम हटके तमें तीली पकड़ेंगे एक दो तीन चार पांच सेंग साथ आठ अब यह जो उपर ली है और यह नीचे की इनका जोड़ा बनेगा और यह जो तीन है तीन इधर चली जागी और यह जो तील इधर चली जागी यह हमारा जोड़ा बनके तैयार हुजा है जिम के ओपर के सेद है ओपर के सेद में ही यह तीली बनानी है एक सोड़ कर सप्थिया जागर जागी जोड़ा एक सोड़ना है और इसमें बनानी है इसी परकार से आपको अपर की पकड़ी थी जोड़ चोड़ के ओपर की पकड़नी है आप जैसे कि यो निचली है तो हैमें नीचे की पकड़नी है इसी परकार से सारे नीच Agora कि पकड़नी है यह ऊपर की पकड़नी है और इधर से निचली पकड़नी है अब यह आपका जाल गृता चला जाएगा जाल ऐसी बनाना है एक सोड़ना है भीच में और एक बनाना है हम बार बार समय समझाते रहेंगे जिसा हम वीडियो ऐसी नगे बनते है जो किसी की समझ में ना है तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं जैसे हमारे सेयो भाई ने भाई ने बताया है एक छेद छोड़कर आपको एक तीली लगानी होगी, ईसी तरीके से आपको तीली लगानी होगी ज़िए आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है थोड़ी भी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजी, लाइक कीजी, सेर कीजी तो दोस्तो ऐसे ही आपको दो तीली पकड़ लेनी है एक इंगे से और एक इंगे से और बिरिज बना कर आप इसी तरीके से लगा सकते हैं इसे कैंची भी बोलते हैं कैंची नुमा बना कर लगा सकते हैं और दोस्तों जल्दे से हम इसे एक सेड की तीली को लगा लेते हैं झाल झाल कर दो तब कर से बारा चर आ जो ते ज़ जब कर दो भूर्ड कर दो दो । तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं जो हमने 20 तीली है वे बना ली है एक 6 छोड़ के इसी तरीके से आपको जो महरी 20 तीली बची है बाकी की उन्हें भी आपको इसी तरीके से बनाना है चलिए दोस्तों हम बता देते हैं जैसे कि हमने पिछली बार आपको बताया था जो हमने 20 तीली डाली थी आठ तीली आपको पकड़ लेनी है चार उपर की और चार नीचे की इसी तरीके से आपको आठ तीली पकड़नी है जैसे कि हम बता रहे हैं आपको इसी तरीके से आपको आठ तीली पकड़नी है चार नीचे की और चार उपर की जैसे कि आप देख सकते हैं, यह हमने 8 तीली पकड़ ली है, 4 नीचे की और 4 उपर की, यह आप देख सकते हैं, वर आपको 3 तीली, यह जो 3 तीली है, यह आपको पल्ली सैड में छोड़ देनी है, और यह 3 तीली है, यह उल्ली सैड में आपको छोड़ देनी है, और पल्ली सैड का एक स्पोक लेना है एक उल्ली सैड का स्पोक लेना है और कैंची बना लेनी है और इसी तरीके से आपको सेम जो हमने वे छेद छोड़े थे एक छेद छोड़के उनी छेदों में आपको इन्हें बना लेना है सावधानी पूरुक जैसे हम बना रहे हैं और आपका आसानी से रिम गिर जाएगा और दोस्तों जानकारी अच्छे लिगी हो तो यार चैनल को सुस्क्राइब कर लेना फिलीज चले दोस्तों हम जल्दी से इने पूरा कर लेते हैं कर दोस्तों हम जल्दी से इने पूरा कर लेते हैं कर दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी सारी तीली बन चुकी है और हमारा आधरी अभी तैयार हो चुका है जैसे कि आप देख सकते हैं और जो आपकी जो ये निपिल है जो ढिले है इने आप हाथ की सायता से हलकी हलकी इनकी चूड़ी टाइट कर लीजिए और फिर आपको जब ये हाथ की सायता से सारे आपको जैसे चार चूड़ी एक की चार चूड़ी एक की आपको एक सारी आपको सबकी चूड़ी चड़ा लेनी है यादि थोड़ी चूड़ी कमबरती कर लेते तो आपका जो तीली है वे बहर जादे निकल जाएगी तो इसलिए आपको सेमी चूड़ी चड़ानी है कमबरती चूड़ी नहीं चड़ानी तो दोस्तो हम जल्दी से चूड़ी चड़ा लेते हैं डोस्तो अब आप निपलकस की साहता से इन्हें टाइट कर लीजिए जैसे कि हम कर रहे हैं और निपलकस से भी आपको सेम चार-청 कुड़ी ही कड़ानी है जादे नहीं चड़ानी जितनी एक स्पोड़ी है उतनी आपको दुसरे स्पोरी चड़ानी है जब यह आप करिम सैट हो पाएगा और दोस्तो इस से अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप इसकी लहक और डबक कैसे निकाले तो हमारे वीडियो का दूसरा पार्ट आने तक इंतिजार करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें सेर करें और हमारे वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद